हेलो गाइज आपका मेरे चैनल स्माल स्टडी में स्वागत है आज हम डारेक्टेट ओफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्क्षिट नमबर 7 करेंगे जो की क्लास 6 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स ये वर्क्षिट 26 जुलाई 2021 की है तो आईए शिरू करते हैं आज की वर्क्षिट वर्क्षिट शिरू करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो आईए देखते हैं आज की वर्क्षिट to know our number अपने numbers को जाने आईए देखते हैं यहाँ पर first question क्या दिया गया concept of subtraction using number line number line को use करके हम किस तरह से subtraction करते हैं first हम उसको समझते हैं देखो 9 में question क्या दिया गया है 8 में से 3 माइनस करना तो first हम 8 तक जाते हैं 1,2,3,4,5,6,7,8 अब क्या करना है अब आपको जितने भी number दिये गए है उतना number आप back आ जाईए देखो कितना number दिया गया है 7 frog are sitting on a wooden trunk 2 of them jump from there how many frog left on the wooden trunk देखो एक wooden trunk दी गई है इस पहले क्या थे 7 frog बैठे हुए थे अब उन में से 2 ने क्या करी jump मार कर वो आगे हो गए तो अब कितने frog यहाँ पर बचे तो देखो पहले कितने थे 7 frogs थे total frogs कितने थे 7, 2 ने jump लगाई तो अब कितने बचे 5 7 में से 2 minus किया तो कितना हुआ 5 जो frogs है अभी यहाँ पर sitting है अब देखो क्या कहा गया what is subtraction taking away minus, less, difference, deduct and decrease यह सब चीजे जब पुछी जाती है तब क्या करना होता है आपको subtraction करना होता है example subtract 28 from 47 47 में से 28 को subtract करना है किस तरह से करेंगे सबसे पहले 1s के निचे 1s का number 10 के निचे 10 का number इस बात का हमेशा ध्यार करेंगे आप इस तरह से कभी नहीं लिखेंगे यह हो जाएगा wrong तो आपको क्या करना है 1s के निचे 1s का number और 10 के निचे 10 का number लगाना है अब देखो second अब 7 में से 8 तो minus नहीं कर सकते इसलिए हम क्या करेंगे इस number को हम 17 बना देंगे और इस number को हम 3 बना देंगे एक number carry दे देंगे और क्या करेंगे जो आगे वाला number होगा उसमें एक कम कर देंगे अब 17 में से जब 8 माइनस करेंगे तो 9 आएगा और 3 में से 2 माइनस करेंगे तो 1 आएगा तो हमारा answer कितना हो जाएगा 19 next देखो क्या लिखा गया है step involving in problem solving जब problem solving questions आते हैं उनको किस तरह से करना होता है identify and understanding the problem पहले तो problem को समझो कि पूछ क्या रहा है color important numbers जो numbers दिया उनको color करो या highlight करो underline the keywords keywords को highlight करो analyze it उसको समझो and solve it देखो दो क्या कहा गया the price of a scooter is 54,500 and the price of a motorbike is 60,921 which vehicle is costly and how much देखो क्या कहा गया कि एक price of scooter का price इतना है motorbike का price इतना है कौन सा vehicle costly है और कितना दो questions पूछे गए है तो पहले हमने क्या किया जो भी numbers थे उनको color कर लिया जो main points थे उनको highlight कर लिया अब हम देखते है price of motorbike motorbike का price कितना है 60,925 and scooter का price कितना है 54,500 अब हमें क्या करना है इनको subtraction करना है पर है I mean probably अब होमें कितना हो जाएगा 5 और 5 में से 5 मानस के तो 6425 अब पहले तो पने पटा चलिगे भी इतना difference है ब स्च्रिक है मोटर बाइक जो है उसकी जो प्राइज है वो कोसली है ज्यादा अब हम करते है कोशन जब हम कोशन करेंगे तो और भी अच्छे से इन सब को समझेंगे तो देखो क्या कहा गया फर्स्ट कोशन में arrange the column and subtract first क्या करना है कोलम में arrange करना है उसके बाद में subtraction करना है 118 from 543 543 में से 118 माइनस करना है and 7634 में से हमें 5654 subtract करना है तो आईए करते हैं इन्हें solve तो देखे फर्स्ट कोशन क्या है arrange the column and subtract तो पहले हम arrange करते हैं जो हम ones के निचे ones का number लगाएंगे 10 के निचे 10 के 100 के निचे 100 का number ठीक है यह हमने arrange कर दे अब हमें क्या करना है subtraction करना है तो 3 मे इसे 8 subtract नहीं हो सकता है इसलिए हम इसको क्या बनाएंगे 13 बना देंगे और इसको क्या बना देंगे 4 बना देंगे 13 में से जब 8 माइनस होगा तो कितना आएगा 5 9 10 11 12 13 5 आया अब 4 में से 1 subtract किया 3 आया तो हमारा first का answer क्या आ जाएगा 3 3 5 अब देखते हैं second question देखो second question में क् 5 6 4 from 7 6 3 4 7 6 3 4 में से 5 6 5 4 हमें subtract करना है तो 7 6 3 4 लिखेंगे इसको once ten hundred and thousand से arrange कर लेंगे उसके बाद में देखो यहां पर हम subtract करेंगे तो 4 में से 4 किया 0 3 में से 8 तो जा नहीं सकता इसलिए इसको हम 13 बना देंगे और इसको हम क्या बना देंगे 5 बना देंगे 13 में से 5 जब ज नाइन बचेगा और 6 में से 5 जाएगा तो वन तो हमारा अंसर क्या आगा 1 9 8 2 तो यह थे हमारे first question के दोनों पाट first के दोनों ही पाट आप हम देखते है second question अब देखते है second question देखो क्या कहा गया question number two by how much of 45 872 less than 50,000 क्या पूछा गया कि 50,000 में 45 872 कितना less है कितना कम है तो हमें क्या करना पड़ेगा 50,000 में से 45 872 क्या करना पड़ेगा सब्ट्रै करना पड़ेगा तो आईए करते हैं इसे solve अब देखते हैं second question by how much is 45 872 is less than 50,000 तो first हमने 50,000 लिख दिया नीचे 45 872 once 10,000 and 10,000 इस तरह से arrange कर देंगे अब देखो किस तरह से subtract करेंगे जब इस तरह से continuous zero दिया जाता है तो first number को हम 10 कहते हैं बाकि जितने भी number है उसको 9 कर देते हैं और last number को एक कम कर देते हैं इस तरह से कर देंगे अब देखो 10 में से 2 subtract किया 8, 9 में से 7 subtract किया 2, 9 में से 8 subtract किया 1, 9 में से 5 subtract किया 1 और 4 में से 4 subtract किया तो 0 तो हमारा answer कितना हो जाएगा 04128 is required to complete 50,000 तो कितने number चाहिए 50,000 कम्प्लीट करने के लिए कितना less है तो हम लिख देंगे 4128 is less than to 50,000 ठीक है तो यह हमारा second question अब हम करते हैं तो इसको ध्यान से आप subtraction खुद करिएगा इसको ध्यान से समझाया मैंने है लेकिन अपने आप भी करिएगा इन questions को अब देखते हैं next question अब देखते हैं question number 3, देखो question number 3 में क्या कहा गया है the difference between two number is 700, दो number का difference कितना है 700 if the larger number is 3,340 then find the smaller number, larger number क्या है 3,340 smaller और smaller number हमें निकालना है, तो first हम लिखेंगे larger number फिर difference और उनको subtract करेंगे तो आईए करते हैं इसे solve, तो देखें किस तरह से होगा, the difference between two number is 700 if the larger number is 3340 then find the smaller number, तो first हम लिखा larger number 3340 the difference between two number यहां between लिखा गया है, difference between आप इस तरह से भी लिख दीजिएगा difference between two number 700, the smaller number हम क्या क्या करेंगे, इन दोनों को subtract करेंगे 0 में से 0 गया, 0, 4 में से 0 गया, कितना बचेगा 4, 3 में से 7 तो जान ने सकते है, इसलिए 13 हो जाएगा और यह 2 हो जाएगा, तो 13 में से 7 जाएगा, तो 6 बचेगा, और 2 यहां पर बच जाएगा, तो अंसर क्या आजएगा 2640, यह हमारा अंसर हो जाएगा, तो अपनी worksheet को थोड़ा ध्यान से करिएगा, worksheet complete करके अपनी teacher को जरूर चेक करवाईए और प्लीज मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और share कीजिए Thank you guys